आज पाचवे गुरु महाराज सद्गुरुश्री अरजुन देवजी महाराज का शहीदी दिवस है ग्वालियर के किले में उनको पहुत प्रताडनाय कष्ट देकर शहीद किया गया धर्म के लिए वो हस्ते हस्ते शहीद हो गए कल भी महाराजा प्रताब की जयनती थी और भगवान बिर्सा मुंडा का निर्वान दिन था महापुर्शों की ये स्मरण जिन दिनों हमें हो सकते हैं उन दिनों पर यहां पर देश हीत में अपने आपको योग्य बनाने की साधना करने वालों का उपक्रम देखना और उनके साथ कुछ राष्ट्र के विचार में सहयोगी होना ये मैं मानता हूं हमारी लिए अत्यन तो शुभ्योग है क्योंकि बाहर तो वातावरण दूसरा है चुनाव संपन्न हुए उसके परिणाम भी आए कल सरकार भी बन गई ये सब हो गया लेकिन उसकी चर्चा अभी तक चलती है जो हुआ वो क्यों हुआ कैसे हुआ क्या हुआ ये अपने देश के प्रजात आंत्रिक तंत्र में प्रती पाच वर्षों होने वाली घटना है होती है उसके अपने नियम है डाइनेमिक से उसके अनुसार होता है अपने देश के संचालन के लिए कुछ निर्धारन करने वाला वो प्रसंग है महतो पुर्ण है लेकिन हम चर्विच्छरवन करते रहें इतना महतुपुरुन क्यों है समाज ने अपना मत दे दिया उसके अनुशार सब होगा क्यों कैसे इसमें संग के हम लोग नहीं पड़ते हम अपना कर्तव्य करते रहते हैं लोकमत परिश्कार का प्रती वर्षय करते हैं प्रती चुनाओं में करते हैं इस बार भी किया है बाकी क्यों हुआ क्या हुआ इस चर्चा में पड़ते नहीं क्योंकि आज ही कल ही अधर्णिय सत्यप्रकाश महराज जी ने हमको एक वच्चन बताया कबिर जी का सार रूप में हम लोग उस प्रकार से विचार करते हुए इन सब बातों को देखते हैं निर्बंधा बंधा रहे बंधा निर्बंधा होई कर्म करे करता नहीं दास कहाए सोई जो सेवा करता है जो वास्तविक सेवक है जिसको वास्तविक सेवक कहा जा सकता है उसको कोई मर्यादा रहती हुआ वो मर्यादा से चलता है काम करते सब लोग है लेकिन कार्य करते समय मर्यादा का पालन करते हुए उसको करना जैसा तथागत ने कहा है कुसलस्थ उपसंपदा अपनी आजीवी का पेड़ भरने का काम सबको लगाई है करना ही चाहिए अपने शरीर को भुका नहीं रखना है परन्तु करते समय कुसलस्थ उपसंपदा है कुशल पुर्वक यानि उपजीवी का कार्य में उतकृष्टता जैसे उस शब्द से निर्जिशोत होती है वैसे ही वो कार्य करते समय दूसरों को धक्का नहीं लगना चाहिए ये मर्याद रखके हम लोग काम करते हैं काम करने वाला उस मर्यादा का ध्यान रखता है वो मर्यादा ही अपना धर्म है वो मर्यादा ही अपनी संस्कृति है जो महाराजी ने अभी बहुत मारमिक कथाओं से थोड़े में बताई पूरी बताई उस मर्यादा का पालन करके जो चलता है व उसमें अहंकार नहीं आता कि मैंने किया और वही सेवक कहलाने का अधिकारी देता है। यह उक्तिकल जब उन्होंने सुनाई तो मेरे मन में आया कि अपना विचार क्या है, संग कैसे चलता है। उसको बताने का दूसरा कौन सा उपाय सरहल उपाय में यही है। चार पंक्तियों में संग की उरुति ध्यान में आती है। क्योंकि इन बातों में उल्जे रहेंगे तो काम रहें जाएंगे। और चुनौप्रचार की या चुनौउँ में जो होता है उसकी बात ऐसी है çevante में तो प्रजात अंतर की अंवर या आवश्चक प्रक्रिया है और उसमें दो पक्षर रहते हैं इसलिए स्पर्धा रहती है उस्परदा रहती है तो दूसरे को पिछे करने का स्वयम को आगे बढ़ाने का काम होता ही है होना ही चाहिए परंतु उसमें भी एक मर्याद आ है असत्य का उप्योग नहीं करना चुने क्यों जा रहे लोग संसत में जाएंगे बैट कर उपने देश को चलाएंगे सहमती बनाकर चलाएंगे हमारे यहां तो परंपरा सहमती बनाकर चलने की है समानो मंत्र समिति समानी समानम मन सहचित्त मेशाम इस सहचित्त पर विनोबा भावे जी की ठिपणी है वो कहते है कि रुगवेत कारों को मानवी मन का कितना ज्ञान था यह समझ में आता है सब जगह उन्होंने सम कहा है समानो मंत्रह समिति समानी समानम मना लेकिन चित्त के बारे में सम नहीं कहा क्योंकि प्रत्यक व्यक्ति का चित्त मानस अलग-अलग होता ही है और इसलिए सव प्रतिशत मतों का मिलान होना सम्भव नहीं है लेकिन जब समाज में लोग अपना चित्त अलग-अलग होने के बाद भी हमको साथ ही चलना है ऐसा निश्चे करते हैं तो सह चित्त बन जाता है वास्तों में संसत क्यों है उसमें दो पक्ष क्यों है इसलिए है कि दोनों पहलू उजागरो किसी भी सिक्के के दो पहलू रहते हैं ऐसी किसी भी प्रत्न के दो पहलू रहते हैं एक पक्षे एक पहलू का विचार करता है तो दूसरे पक्षे ने दूसरा पहलू उजागर करना है ताकि जो होना है वो पूर्णता हाँ ठीक हो सहमती बने इसलिए सौंसत बनती है लिकिन ऐसी सहमती बनना स्पर्धा करके आये लोगों में थोड़ा कठिन भी रहता है और इसलिए हम बहुमती का आसरा लेए उसके लिए इस पर्धा चलती है इस पर्धा है कोई आपस का युद्ध तो है नहीं जिस प्रकार ये बाते हुई, जिस प्रकार एक दूसरे को लताडना हुआ, जिस प्रकार प्रचार के दोरान हमारे करने से समाद में मनमुटाव बढ़ेगा, दो गट बटेंगे, आपस में शंका संशे उत्पन होगा, इसका भी ख्याल नहीं रखा गया, और विनाकारण संग जैसे संगटनों को भी उसमें खीचा गया, टेकनोलोजी का सहरा करके असत्य बाते पर उसी गई, नितांता असत्य, क्या, शास्त्र का, विध्यान का, विध्या का ये उप्योग है, सज्जन विध्या का ये उप्योग नहीं करते, विध्या विवाद आया, ये खलस्य, ऐस का एए विद्या विवाद आया धनमाद आया शक्तिफ परेशाम परपीडण आयाओ खलस्य शादो विपरीत मेतत ज्ञानाय-दानाय चा रक्षन आयाओ विद्या का उप्योग प्रबोधन करने के होता है करने के लिए होता है कि लेकिन आधुनिक विद्ध टेकनोलोजिय का उप्योग असत्य परोस्ती लिएंग इसे से देश कैसे चलिगा अफिर सबको देशे चला मैं न आज ह aún कि दो पक्ष पाक्ष Olaf कहते मैं प्रतिपक्ष कहता हूं अवल Hollering नहीं है उसको आ प्रेक्षर प्रतिपक्ष्ण है वह उज कर रहा है उसका भी विचार होना चाहिए जब चलना है तो चुनाव लड़ने में भी एक मरियादा होती है उस मरियादा का पालन नहीं हुआ क्योंकि उसका पालन होना इसलिए आवश्चक है कि हमारे देश के सामने चुनोतिया समाप्त नहीं हुई अब सरकार बन गई वही सरकार फिर से आ गई इंडिये अब यह ठीक है पिछले दसवर्षों में बहुत कुछ अच्छा हुआ है आर्थिक हमारी स्थिती आधुनिक दुनिया जिन मानकों को मानती है जिसके आधार पर आर्थिक स्थिती का मापन करती है उनको लगाए तो हमारी आर्थिक स्थिती बहुत अच्छी हो रही सामरिक्स्थिती हमारी दिस्थित रूप से पहले से अधिक अच्छी है दुनिया भर में हमारे जैश की प्रतिष्ठा बढ़ी है कलाज शेत्र में, कृडा शेत्र में, ज्ञान विद्ञान के शेत्र में साउस्कृति के एक्षेत्र में हम सब लोग विश्व के सामने आगे बढ़ रहे हैं हमको धिरे धिरे मानना विश्व के प्रगत देशों ने भी शुरू किया है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि हम चुनोतियों से मुक्त हुए है अभी उन बातों से मुक्त होकर जो चुनाव के आवेश में अतिरेक हो गया उससे मुक्त होकर हमको आने वाली बातों का विचार करना है समस्याओं से रहात लेनी है अभी हम बैठे है गरमी लग रही अभी तो ठंडा हो गया लेकिन कुछ दिन पहले कितनी गरमी थी इस वर्ष हर वर्ष से बहुत अधिक गरमी हुई और सर्वत्र हुई हिल स्टेशन सुमें भी हुई बंगलूरू जैसे महानगर में जलका संकट आ गया हिमालयों किमालय के हिमनदियों के पिगलने के बारे में तर्य तरी की बाते छप रही है कि पर्यावरण का सारी दुनिया पर संकट है भारत जो संस्कारों से ही पर्यावरण का मित्र बन कर चलता है कृतज्यता पुर्वक नदियों को वरुक्षों को पहाडों को पशुओं को पक्षियों को पूछता है उनके साथ अपना संबन्न मानता है वहाँ भी ये संकट खड़ा हुआ है चोगी विकासपत की दुरुष्टी अधुरी है उसको बदलना होगा, सबको बदलना होगा लेकिन जिसके पास ये दुरुष्टी पहले से है वो भारत अपने आपको कैसे बदलता है ये देखकर दुनिया उसका आनुकरण करने वाली है तो हमको अपना स्व के आधार पर एक विकासपत ठीक से बनाना है अबी उस स्व का विचार करके भी बहुत सी बाते हो रही है लेकिन हमको मूल से विचार करके दुरुष्टिकत सारी बाते बदल के करना पड़ेगा ज्ञान विज्ञान का जो आधुनिक सारा प्रवास और प्रयास है उसको भी धान में रखकर हमारे परंपरा का ज्ञान जो काल सुसंगत है उसको साथ लेकर दुरुष्टि वो रखकर कि वसुधहिवा कुटुमबकम और सुरुष्टि अपनी माता है हम सुरुष्टि के विजेता नहीं है हम सुरुष्टि के अंग है वो माता है उसका दोहन करना है उसका पोशन होना चाहिए इस पर ध्यान देना है उस ढंग से विकास की रीती उस ढंग से अपने विकास के प्रतिमान हमको मनाने पड़ेंगे उसके लिए देश में शांती चाहिए जगह जगह और समाज में कलह ये नहीं चलता अब एक साल से मनिपूर शांती की राह देख रहा है उसके पहले दस साल चांतर रहा पुराना गन कल्चर समाप तो हो गया ऐसा लगा और अचानक जो कलह वहाँ पर उपज गया या उपज आया गया उसकी आग में अभी तक जल रहा है तरही तरही कर रहा है कौन उस पर जान देगा प्राथमिक्ता देखे उसका विचार करना ये करता भी है समाज में कितनी बाते आ रही भले घर की महिला है शराब पीकर कार चलाती है और नीचे लोगों को रोन दीती है कहां हमारी संसकार कहा गए? हमारी संसकृती कहा है? जो संसकृती अभी तक दुरजेयस ही बनी है अभी भी उसको कोई नहीं जीत सकता लेकिन उस संसकृती के वाहख हम लोग उसकी परवा रखेंगे तभी इसलिए समाज में पीडी दरपीडी चलने वाले संपूर्ण सुरुष्टी की धारणा करने वाले धर्म के संस्कार जो संस्कृति हमको सिखाती है उस संस्कृति के पनपने का आगे की पीडी तक पहुचने का प्रश्ण खड़ा हो गया है जिनों ने उसको त्याग दिया उनकी स्थिति दुनिया में अच्छी नहीं है भले ही भावतिक वैभा होगा परिवार टूट रहे है मन में अशान्ती है छोटे बच्चे बंदूक लेकर अपने विद्याले के सापाटियों को गोलियों से भून डालते ऐसी परिष्थितिया आती है पिताहिन मातुर्त्व कितनी बाते है क्या हमको वैसे बनना है क्या हमको अपना परिवार पहरा नहीं है क्या अपने हमारे सगे संबन ही हमारे कुछ नहीं लगते उस संस्कूति के संउरक्षन का प्रश्टन है उसके लिए समाज में बात करने वाले, समाज में विभिन्नकारिकम करने वाले, समाज का प्रबोधन करने वाले माध्यम सबको अपने उपर सयम का बंदन एक लाना पड़ेगा और वैसा वो बंदन लाए क्योंकि आज के तंत्र में सरकार बहुत सी बाते देखती है उसके लिए भी सरकारों को प्रावधान करने पड़ेंगे बहुत काम करने पड़े है और ये काम केवल सरकारों को नहीं करने इनकी भी चर्चा हम करते हैं लेकिन केवल चर्चा करने से नहीं होता इसके लिए समाज को सिद्ध होना चाहिए वास्तों में प्रजात अंत्र में तो समाज ही राजा को बनाता है और समाज ही अपने इस्थिति को बनाता है तो समाज ने अपने आपको खड़ा करना यह पहली बात आवश्यक होती है समाज परिवर्तन से व्यवस्थाओं का परिवर्तन होता है दुनिया में सर्वत्र दुनिया का इतियाज देखिए यही हुआ है जब कोई परिवर्तन आया समाज में आया उसके कारण व्यवस्था में आया नेत्रुत्व खड़ा हुआ लेकिन नेत्रुत्व को समाज का प्रतिसाद मिलने के लिए समाज का परिवर्तन हुआ फ्रांसी सी राज्यकरांती में फ्रांस के गरीबों का असंतोश शिक्षर पर पहुँच गया था इसलिए करांती की बात करने वालों के पीछे सारी जनता ख़ड़ी हो गई यही रशिया में हुआ है ये खड़ा हो गया समाज में कि इससे छुटना है इससे बाहर आना है अब वहाँ ये संस्कृति नहीं है जिसका वरणन महात्मा ने किया हमारी संतोज जी ने किया संयम की सक्त्य अहिंसा अस्त्य या परिग्रव परमचर्या ये हमारे पास है और इसलिए हमारे पास यही हुआ लेकिन उसकी जो अभिवेक्ति थी वो अलग प्रकार्थी वो भारती अभिवेक्ति थी डक्टर बाबा साब आमबेड़कर कहते है कि कोई बड़ा परिवर्तन होने के पहले समाज का एक बड़ा आध्यात्मिक जागरण होता है ये नियम है अपने देश में तो है ये शुवाजी महाराज के पहले सिकडो वर्ष संतों ने अध्यात्मिक जागरण किया भक्ति की बुनियात देकर सारे समाज को भेज मिटा कर वर्ण अभिमान विसरल्याय आती भूल गये वर्ण अभिमान और जाती ऐसा समाज खड़ा किया तो शिवाजी महाराज ने सराच्य का विच्चार रखा उसके पीछे सामान्य आदमी खड़ा हुआ अपना घर ग्रुस्ति समाल कर और उनके साथ लड़ता था इसलिए दुनिया की बलाड़ ताकते भी उसको पराजित नहीं कर सकते यह समाज के निर्मान का काम करना है समाज में एकात्मता चाहिए समाज में समस्कार चाहिए अपने समाज में और विशेश बात है कि हमारा समाज विविधताओं से भरा हुआ समाज है और यह जाननावाला समाज है कि यह विविधता जयान की नहीं है उसको स्विकार करो मिल जुल कर चलो सब सही है अपने अपने मत की शरद्धा पर पक्के रहो दूसरों के मत का उतना ही सम्मान करो उनका भी मत सत्य ही स्विकार करो और मिल कर धर्म की रहा पर चलो यह धर्म पूजा की बात नहीं कर रहा हूं है कि सारी पूजाएं अपनेपनी पूजा पर श्रद्धा रखकर बाकी पूजाओं को भी उतना सत्य मानकर आ सब लोगों ने मिलकर सब की धार्णा करनी है सब को जिलाना है सुरुष्टी को भी जिलाना है कि पूरे अस्थित्व के विचार से अपने जीवन को चलाना है यह धर्म है उस धर्म मारकर पर बढ़ते हैं तो उन्नत ही होती है हमारे जैश्में विविजदा में एक अताब पुराना है कुर्म पुरान में यह वरनंग किया है यांकी जनता का कि यह भारत भूमी की प्रजाइसी है अनेक दिवी देवताओं की पूजा करती है और अनेक प्रकार के रीती रिवाज रखती है अनेक भाशाएं बोलती है फिर भी मिल जूल कर चलती है अतर्वेवेट की रुचा भी प्रसिद्ध है जनम विब्रति बहुदा अविवाच असम ना धर्मान अम्प्रश्वी मियंतों का सम यह हमारी रीती है जब इस रीती को हम भूल गए तब से हमारा पतन हुआ तब हमने अपने ही भाईयों को अस्पृश्य करकर दूर रखा कोई इसके पीछे न्याई नहीं है कोई शास्त्र इसके पीछे नहीं है बुना हुआ जाल है अत्वा कुछ समय आया होगा जिसमें ऐसा चलना पड़ा होगा पता नहीं क्या था लेकिन वो कालब हाई है और गलत है समाज में एकता चाहिए लेकिन अन्याय होता रहा है इसलिए आपस में दूरी है मन में अविश्वास है हजारों वर्षों का काम होने के कारण चिड़ भी है अपने देश में बाहर से आक्रमक आये आते समय अपना तत्वधन्यान मी लेकर आये यहां के कुछ लोग विविन्न कारणों से उनके विचारों के अनुयाई बन गए ठीक है अब वो लोग चले गए विचार उनके रह गए उसको मानने वाले रह गए है तो यही के विचार वहां के है तो यहां की परंपरा को उससे कोई फरक नहीं पड़ता बस एक बात है कि भारत के बाहर के विचारों में जो हम भी सही बाकी सब गलत है उसको छोड़ो मतांतरण वगरे नहीं करने की जुरुरत है सब मत सही है सब समान है तो फिर अपने मत पर ही रहना ठीक है दूसरों के मत का भी उतना ही सम्मान करो लेकिन बाहर से आये थे इनके मत इनका तत्वा देने वाले तो लड़ाई हुई संगर्चुवा संगर्च का इतियास है बहुत गहन संगर्चु हुए बहुत कटु संगर्चु हुए उसकी यादे भूले नहीं है हम और उन यादों को भूले नहीं तो परिणाब देश तुट गया वो भी और इन दूरियों को और चोड़ा करता है बहुत गया उसकी पीड़ा है अन्याय के प्रती जो चिड़ है उसके कारण अपने ही समाज के लोग रूठे हुए गुस्से में है मन में आशंका है दूरी है और इतिहास के कारण यह जो घाव हुए उसकी पीड़ा है इसलिए हम दूर है तो पास आना और एक होने का मारग क्या होगा मारग तो यही होगा कि उसको भूतकाल में जमा कर दो डर है तो दुर्बल मत बनो शक्ति संपन बनो डर नहीं रहेगा लेकिन शक्ति के साथ शील संपन बनो शील अपना अपने धर्म और संस्कृति से आता है जो सत्ते के बाद अहिंसा को कहता है सबके प्रतिस अध्भावना को कहता है सबके प्रतिसदभावना को लेकर पुरानी बातों को भूल कर सबको अपनाना और हम एक दूसरे को अपना सके इसलिए अपने को जो बदल अपने में करना है अपने घर से उसका प्रारंब करना स्वयम से प्रारंब करना जैसे अपने ही बंधुओं को जो हमने ही दूर किये उनको लेने के लिए यह जो जाती पाती की बात है इट सुट गो आउट लॉक स्टक एंड बैरल ऐसा बाड़ा साब ने कहा है आशन में तो जाती है कार्यक्रमों में तो जाती है मेरा आचरण और मेरे घर के आचरण में वो जानी चाहिए उसके जगह समताज हिष्ठित वेवार की प्रतिष्ठापना होनी चाहिए कठीन होगा लेकिन देश के लिए करना पड़ेगा हजारों वर्षों से जो पाप हमने किया उसके प्रक्षालन के लिए करना पड़ेगा ऐसे ही आपस में मिलना जुलना है भारतों जो लोग है उनसे मिलना आसान है क्योंकि एक ही बुनियाद है वही यमनियम आत्मक आचरण का पुरुसकार सर्वत्र है और एक से सब निकला है एकमसद विप्राः बहुधा वदंती यही सब की शरद्दा है इसलिए वो तो संबंद रखना आना जाना अभेद बरतना रोटी बेटी सब प्रकार के वेवार होने दो लेकिन जो बाहर की विचारधारा है यह उनकी प्रकृतिय है इसी थी हम यही सही बाकी सब गलत अब उसको ठीक करना पड़ेगा क्योंकि वो अध्यात्मिक नहीं है इन विचारधाराओं में जो अध्यात्म है उसको पकड़ना पड़ेगा पेगंबर साब का इसलाम क्या है सोचना पड़ेगा इसा मसीय की इसायत क्या है सोचना पड़ेगा भगवान ने सब को बनाया है भगवान की बनाई जो काइनात है उसके प्रति अपनी भावना क्या होनी चाहिए सोचना पड़ेगा सो समझ के जो समय के प्रवा हमें विकृत या आई है उसको घटा कर ये जानकर कि मत अलग हो सकते है तरीके अलग हो सकते है ज को सब अलग हो सकता है और ये होना पड़ेगा तो उसके लिए आदत के आवश्चकता रही है क्योंकि विचार तो अच्छे होते हैं मन को भी अच्छे लगते हैं बुद्धी भी उनको मानने करती है लेकिन दशकों की शतकों की जो आदत है उसको सुधारने में समय लगता है उसको सुधारन में समय लगता है और इसलिए उसके लिए रोज वियायाम करने की आवश्चकता है वो वियायाम ही संग की शाका है इस सारी बाते संग की शाका में होती है हसते खेलते होती है करने वालों को ध्यान में भी नहीं आता कि जो मैं कर रहा हूँ उससे ये हो रहा है दस बारा साल के बाद पीछे मुड़के उस समय के स्वहिम के चित्र को देखता है तो उसको लगता है कि मैं कितना बदल गया संग यही काम करता है संग इसी के लिए है यह करते हुए अपने विश्वक के सारे जीवन का आधार बनने वाले भारत को फिर से उस रूप में खड़ा करना यह करता है इसको करना है इसलिए यह तपस्या है और इसलिए हम सारी बातों को करते है अभी पाच बातों का आगरहम समाज के सामने रख रहे स्वयन स्योवक अपने से प्रारंब करेंगे कर लिया उन्होंने शुरू होगा देरे देरे बनेंगे एक तो बात है सामाज एक समरस्ता का विवार अपने कार्यक्षेत्र में जितने प्रकार का समाज रहता है उन सब में अपने मित्रों और मित्र कुटुमब होने चाहिए अपने कुटुमब के और जहां अपनी शक्ती है कि समाज हमारे कहने से मान सकता है वहाँ मंदिर, पानी, मशान सबका एक होना चाहिए परियावरन के बारे में प्रयास करेंगे पानी बचाओ, प्लास्री खटाओ, हरियाली, पेड, लगाओ अपना घर, हरित घर बनाओ स्वा आधारित सारा व्यवाहर हो स्वा आधारित जीवन के कलपना में उपभोग के लिए जीवन नहीं है समरुद्धी चाहिए, अयाशी नहीं चाहिए इसलिए लक्ष्मी जी की स्थुतिय हम करते इसलिए सुक्तबे तो उसमें जैसे धन्यम, धनम, बहुपुत्रलाबम अगरे काय वैसे न क्रोधो न लोभो न चमात्सर्यो न अशुभा मती ही ये भी कहा है नीती युक्त लक्ष्मी उसकी हम पुझा करते है उपभोग में नहीं उसको दोड़ते उपभो किस रेस में हम नहीं दोड़ते हैं हम संयम रखते हैं संयम ही तुपभो उपभो इस पर हमारा विश्वास है इसलिए फिजुल खर्ची नहीं करना बहुत ज़्यादा ताम जाम की आवश्चक्ता नहीं साद्गी से रहना, मितव यहिता से रहना आवश्चक्ता हैं सारी पूरी हो समाज है तो उसमें थोड़ा बहुत स्थानमान सबका रहता है उसके अनुसार अपना रहना सेना हो परन्तु अनावश्चक खर्चा नहीं करेंगे साद्गी से रह सकते रहेंगे स्वा आधारित, स्वा देशी का व्यवार यही है जो अपने घर में बन सकता है बाहर से नहीं लाना एकात बार इत्वार को चले गए पिज़ा विज़ा खाने ठीक है लेकिन उनियम नहीं बनना चाहिए और जो अपने देश में बनता है वो बाहर से नहीं लाना और देश की नीती आइसी बने कि बाहर से लेना तो प्रता अंतराट्री व्यापार है तो हम अपने शर्तों पर ले कोई हमको दबाये और उसके चलते हम ले ऐसा नहों और अपने देश की व्यवस्था, कानून, सम्मिदान, अनुशासन, सारी बातों का पालन करना लाल बत्ती पर रुख जाना जहां कतार में खड़ा रहने है वहां कतार में ही खड़ा रहना मिंशिपाल्टी से लेकर तो राज्य सरकार सक केंद्र सरकार सक कर भरन होता है समय पर करना कोई नियम तोड़ना नहीं, कोई व्यवस्था तोड़नी नहीं, अनुशासन में रहना और ये सारा मैं और मेरा परिवार कर सकू इसलिए हफ्ते में एक दिन अपने परिवार के साथ बैठना अपनी परंपरा, कुलकी और देश की उसकी संस्कृती, उसके मूल्य, उस पर आधारित वेवार इसका स्मरण करना उनको अपने जीवन में परिश्रम के साथ प्रसंगा आया तो प्राण देकर भी निभाने वाले अपने कुलके और अपने देश के पुरवजों का स्मरण करना और उसके अनुसार अपना घर है की नहीं इसकी चर्चा करना और सहमती से जो तय होता है वो लागू करना घर के सब लोग एक बार बैठे श्रद्दा नुसार सबता हमें एक बार भजन करे श्रद्दा नुसार करे घर में बनाये हुआ भोजन आनंद से करे और तीन-चार घटा गप्शब करके इन सारी बातों की चर्चा करके धीरे धीरे अपने घर का वातावरन सांस्कृतिक बनाएं जो हजारों वर्षों की शतकों की दशकों की युगों की ऐसी अपनी परंपरा चली है उस परंपरा की विश्व को आवश्चता है हम उसको काल सुसंगत रीती से आधुनिक ज्ञान विज्ञान और अपनी परंपरा दोनों का समनवय करते हुए चरितार्थ करेंगे तो दुनिया को रहत मिलेगी अपना देश भी अच्छा बनेगा हमारा जीवन भी सुन्दर होगा सार्थक होगा उस जीवन को बनाने का रास्ता सीखने के लिए स्वहिम सेवक संग की शाखा में आता है और पूरा समाज संग की शाखा में आए ऐसा अगर है इसलिए संग रखता है वहाँ क्या-क्या होता है कैसे कारिक्रम होते है कौन से गीत होते है कैसे सुभाशित होते है ऐसे कारिक्रों में से यह आपको देखने को मिलता है परंतु दूर रहकर देखकर तो इसका कुछ होने वाला है नी इसमें सहयों की बने साव्यागी बने इसकी आवश्च्छता है यह संग के शाखा का कारिक्रम आपने देखा है लेकिन संग के स्वाइंसे हो के अनेक काम करते हैं निट्य चलने वाले छोटे बड़े सेवा कारिया और सेवा की गतिविदिया मिलाकर एक लाग बाविसजार से उपर काम चल रहे हैं बीड होती है तो कैटेगरी अलग बनाकर हमको कुछ बाते छोड़नी पड़ती है गिनने की इतना वो कारिय बड़ा है जीवन का कोई क्षेत्र ऐसा नहीं जिसमें संग के स्वाहिम सेवक कोई मंच या कोई संगठन बनाकर सक्रिय नहीं उन सब में आप आ सकते हैं परन्तु ये जो रोज का व्यायाम है शरीरमन भुद्धी का ऐसे काम में हम रहे उन कामों से अपने आपको बान ले करतव या समझ कर करे लेकिन बान कर भी निर्बंधा रहे काम करे लेकिन मैंने किया ये अहंकार न पाले तो हम इस देश की सच्ची सेवा कर रहे है ऐसा होगा और अपने देश को हम सब लोगों के सच्चे सेवा की आज आवश्रक्ता है और विश्व को भी आवश्रक्ता है भारत का वो जीवन धिय है पूरे विश्व की सेव वो करने लायक भारत को खड़ा करना है तो समाज को इस प्रकार बनना पड़ेगा समाज ऐसे बनेगा तो व्यवस्था है और व्यवस्था चलाने वाले लोग अपने आप उसके पीछे पीछे चलकर ऐसा बनेंगे हमेशा बुनियाद से शुरू होता है बनाना केवल भगवान आधी कड़स मगपाया रहे पहले शिखर बाद में बुनियाद यह चमतकर केवल भगवान कर सकते है और भगवान दुनिया में कोई काम करते नहीं करवाते है बैठे बैठे सुदर्शन चक्र चला देते रावन मर जाता लेकिन मनुष्व रूप लिया इतने कष्ट सहन किये सुदूर जंगलों में जाकर ग्रामों में जाकर जागरुती की वो लोग साथ आये सामने रहकर लड़े तब रावन का बदुगा शमी पर रखे अपने शस्त्र उतार कर पांड़ धर्मयुद्ध के लिए सिद्ध हो गए तब भगवान कृष्ण ने केवल सारथ्य किया चाहते तो दरोपदी के वस्तरहरन प्रसंगन में ही कवरों को बस्म कर देते लेकिन भगवान पहले शिखर बाद में बुनियाद ये चमतकार बहुत कम करते है भगवान की वीती यह है वो हमको बुद्धी देता है हमको स्वतंडरता देता है सांस्कारों के द्वारा शुद्ध बुद्धी के प्रकाश में काम करने का अउसर देता है हमारे काम करने पर भगवान की लखड़ी लगती है भगवान की उंगली लगती है हमारी लखड़ी पर गोवर्धन उठ रहा है हमको लगता है उंगली भगवान की लगती परन्तु उंगली तभी लगती जब हमारी लकडी लगेगी यही सरवत्र दुनिया के इतिहास में हुआ है यही अपने वहाँ होने होना चाहिए होने जा रहा है हमको उसका निमित्त बनके काम करना है और इसलिए संग के इस महा भियान में आप सबको आमंकृत करता हुआ मैं थोड़ा लंबा हुआ भाषन आपने सुन लिया इसलिए आपका धन्यवाद करता हुआ मेरी चार शब्द समाप्त करता हुआ